आदाब, आप सभी का इस्तकबाल करती हूँ। मैं रेणु भट्ट और इस सेशन में हम बात करने वाले हैं अपने सातवीं जमात के तलबा के लिए और ये लाइव फ़ोन इन प्रोग्राम है, तो डियर व्यूवर्स आपका पार्टिसिपेशन बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है इस सेशन में। हम आपको बता दें कि इस सेशन में हम बात करने वाले हैं और जानकारी लेने वाले हैं एक शख्सियत के बारे में, वो हैं Salim Ali. और आपको इस मौजू पर विस्तार से जानकारी देने के लिए, मालूमात फराहम कराने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है हमारे माहिर, आप हैं doctor Chaman Ara Khan, associate professor, department of education in languages NCERT से। मैम आपका भी बहुत बहुत इस्तकबाल।
बहुत शुक्रिया रेनू।
जी, और डियर व्यूवर्स, अगर आपके मन में कोई भी सवाल आए और या फिर आप कुछ क्वेरी हो, कुछ जानना चाहते हैं और ज़्यादा, या फिर कुछ बात आप शेयर करना चाहते हैं तो आप हमें फ़ोन कर सकते हैं। आप हमें देख रहे हैं PMeVIDYA channel number 7 पर और आप हमें फ़ोन कर सकते हैं। हमारा टेलीफोन नंबर इस वक्त आपकी टेलीविज़न स्क्रीन पर है जो है double eight double zero double four zero double five nine और आप हमें ईमेल भी भेज सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है D T H dot class seven at the rate C I E T dot N I C dot I N. तो इन माध्यमों से, इन तरीक़ों से आप हमसे जुड़ें और अपनी बात हम तक पहुंचाएं। हमारे माहिर हमारे साथ हैं और हम अपने माहिर की ओर रुख करते हैं। और मैम, जैसे हमने अपने तलबा को बताया कि हम सातवीं जमात के तलबा के लिए Salim Ali इस शख्सियत पे बात करने वाले हैं, तो क्या है आज के इस पूरे सेशन में?
आ, प्यारे बच्चों, सबसे पहले तो प्यारे बच्चों और हमारे सब देखने वालों के लिए मेरा आदाब। और इससे पहले कि मैं आपको इस शख्सियत से रूबरू कराऊं, मैं थोड़ा सा ये बताना चाहूँगी कि आपने देखिए जो हमारी दुनिया है बच्चों, ये दुनिया जो है कितनी रंगारंग है। इसमें इंसान भी हैं और पेड़ पौधे भी हैं, जानवर भी हैं और परिंदे भी हैं। और ये दुनिया जो है ये सब मिलकर हमारा क्या बनाती है, एक माहौल बनाती है जिसमें पेड़ पौधे भी हों, हवा भी साफ़ हो, स्वच्छ हवा हो। और इसके अलावा जो परिंदे हैं हमारे, उनकी चहचहाहट हम सुबह से ही सुनना शुरू कर देते हैं। तो आज जो हम बात कर रहे हैं जिस शख्सियत पर, वो परिंदों के बारे में, उन परिंदों से उनको बहुत दिलचस्पी थी, ख़ास तौर पर चिड़ियों के। तो बचपन से ही इनका नाम था मुइज़ुद्दीन अबुल अली ख़ां, असल नाम ये था। वैसे Salim Ali, सालिम भी नाम था, सालिम अब्दुल अली मुइज़ुद्दीन अब्दुल अली पूरा नाम था इनका, और नाम जो मशहूर हुआ Salim Ali के नाम से मशहूर हुए। तो आज हम ये जानेंगे इस सबक़ में कि Salim Ali, Salim Ali ने परिंदों, उनकी जो दिलचस्पी थी परिंदों में बहुत थी, उसके लिए उन्होंने क्या क्या किया और वो माहिर तयूर कहलाए, यानी ऑर्निथोलॉजिस्ट, और उनको कई अवार्ड भी जो है वो मिले। तो सबसे पहले तो मैं उनके ये बताऊंगी कि वो कहाँ पैदा हुए, थोड़ा सा हम उनका तारुफ भी जो है दे देते हैं रेनू, क्योंकि क्योंकि सेवन्थ क्लास के बच्चे हैं और इससे पहले भी हमने बच्चों आपको आठवीं क्लास का एक सबक पढ़ाया था कुंदन लाल सहगल, जो कि मौसीकी की दुनिया का एक बहुत बड़ा नाम है।
जी। जी। हम्म। जी।
तो कोई भी इंसान हो, चाहे वो कुंदन लाल सहगल हो, Salim Ali हो या और कोई हो, तो उन्होंने अपने कारनामों की वजह से ही दुनिया में जो है वो ज़िंदा रह जाते हैं। आज Salim Ali को मरे हुए नाइनटीन एटी उन्नीस सौ सतासी में उनका इंतकाल हुआ था, नब्बे बरस की उम्र में। तो अभी हम इनके बारे में कि 12 नवंबर अट्ठारह सौ छियानवे में मुंबई में पैदा हुए और बचपन से ही इन्हें परिंदों से बहुत दिलचस्पी थी।
हम्म।
आसमान में देखा करते थे पर चिड़ियों को, परिंदों को, और बहुत उनका जो है आ, क्या कहना चाहिए कि बहुत दिलचस्पी के साथ हर चिड़िया को देखते थे और ये करते थे। और यही जो शौक़ था उनका परिंदों से, परिंदों को देखने का, चिड़ियों को देखने का, तो इसी ने उनको कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। और इसके बाद फिर ये इनके जो वालिद थे, वालिद और वालिदा का इंतकाल जो है बहुत, जब ये एक साल के थे तो वालिद का इंतकाल हो गया, तीन साल तीन साल के थे तो वालिदा भी जो है चल बसी। तो इनके चचा थे, उन्होंने इनकी तरबियत करी, इन्हें पढ़ाया लिखाया। और इस कहते हैं कि यही इसी पर उनको जो परिंदों के बारे में इन्होंने मालूमात की, रिसर्चेस की, किताबें लिखी। तो आज हम इस सबक में अपनी क्लास सातवीं जमात की किताब में आज Salim Ali पर पढ़ेंगे और तफसील से मालूमात आपको देंगे। तो इनको देखिए बच्चों, उन्नीस सौ अट्ठावन में पद्म भूषण मिला था, जो कि बहुत ही बहुत बड़ा कौमी एज़ाज़ है हमारे मुल्क का। इसी तरह से उन्नीस सौ छिहत्तर में पद्म विभूषण, पद्म विभूषण जो है वो उससे भी बड़ा है। तो दोनों अवार्ड इनको मिले थे इसी काम के लिए कि उन्होंने परिंदों की परिंदों की ज़िंदगी पर किताबें भी लिखी, उन पर रिसर्चेस भी की और उनके बारे में जो है मालूमात हमको दी। तो ये Salim Ali के बारे में ये कहा जाता है कि वो चिड़ियों से बातें किया करते थे, मतलब उनकी ज़बान को समझते थे।
अच्छा। हम्म।
तो आज हम ये देखेंगे, इस मैंने तस्वीर भी हमने बनवाई है उनकी।
हम्म हम्म।
तो पहले तो ये देखिए अपनी ज़बान, सातवीं क्लास, और ये Salim Ali की तस्वीर है।
हम्म।
ये देखिए बच्चों, अभी जिनके बारे में मैंने आपको बताया, ऐसे ही ये रहे, देखिए ये रहे।
जी। तो मैम क्या वो सच में परिंदों की ज़बान को समझ जाते थे?
तो ये कहते हैं ना कि जैसे आपने देखा होगा कि बहुत किसी को किसी चीज़ में जैसे शौक़ होता है तो उसके एक्सप्रेशन से, जैसे हमारे यहाँ डॉग है, डॉग को हम देखते हैं ना तो हमारी बात को समझता है, इशारों को समझता है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। जी।
ऐसे ही क्योंकि बहुत ही ज़्यादा क्या कहना चाहिए, उनका मुताला उन्होंने बहुत किया था, पास से देखते थे। अगर कोई उनको कोई बताता था ना परिंदों के बारे में तो उस पर यकीन नहीं करते थे, तजर्बा करते थे।
हम्म हम्म।
तो कभी चिड़िया यहाँ बैठी है उनके कंधे पे, कभी इधर बैठी है, चिड़ियों को यूँ देख रहे हैं और उनके उनसे बातें कर रहे हैं इस तरह से।
ओके। हम्म।
तो वो बातें जो होती थी वो उनको और उनको मालूम है, तो वो इस तरह से कह सकते हैं कि वो चिड़ियों से बातें किया करते थे।
हम्म हम्म। ओके।
ठीक है।
जी।
तो इसमें इस सबक में ये तो मैंने आपको बता दिया कहाँ पैदा हुए, उन्होंने पूरी ज़िंदगी जो है इसी में ही गुजारी।
हम्म हम्म।
अब थोड़ा बहुत है तो ऐसी मालूमात जमा की हैं इन्होंने, उस पर देखिएगा, स्क्रीन पे देखिए। Salim Ali ने परिंदों के बारे में ऐसी मालूमात जमा की हैं कि पढ़कर हैरत होती है। बचपन ही से उन्हें परिंदे अच्छे लगते थे, जैसे कि मैंने अभी बताया था आपको, बहुत दिलचस्पी थी।
हम्म हम्म।
घंटों जो है वो फ़िज़ाओं में जो है वो देखते रहते थे, चिड़ियों को देखते रहते थे। और जब वो दस साल के थे तो एक बार कहते हैं कि किसी शिकारी ने गोरैया का शिकार किया, तो वो जो ज़मीन पे गिरी तो Salim Ali दौड़ कर गए और उन्होंने उस चिड़िया को उठाया तो उसकी गर्दन पे एक पीला सा धब्बा था।
हम्म।
वो भागे हुए अपने चचा के पास गए और उनको दिखाया कि ये कौन सी चिड़िया है।
अच्छा।
हालांकि उनके चचा भी शिकारी थे, चिड़ियों का और शिकार किया करते थे।
हम्म।
आप उस पर देखिए अपने, और उठा लिया उन्होंने चिड़िया की गर्दन पर पीला धब्बा देखा। दौड़ते हुए अपने चचा अमीरुद्दीन तैयब जी नाम था उनका, उनके पास आए और उनसे पूछने लगे ये कौन सी चिड़िया है।
हम्म।
और इनके चचा खुद भी शिकारी थे मगर वो चिड़िया को नहीं पहचान सके। उनके चचा Salim Ali को साथ लेकर बम्बई नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी गए।
जी। ओके।
हाँ, वहाँ पे गए और उनके एजाज़ी सेक्रेटरी थे डब्ल्यू मेयर्ड से मुलाकात की।
हम्म।
मेयर्ड को ये देखकर हैरत हुई कि Salim Ali को परिंदों से इतनी दिलचस्पी है कि उन्होंने Salim Ali को मुर्दा चिड़ियों के जिस्म दिखाने शुरू किए।
अच्छा।
मुर्दा जो चिड़ियाँ होती थी ना, उनको प्रिजर्व कर, जिस्मों का भराव, उसमें स्टफ़ी करके और उनका भराव करना उनको कहा गया कि आप इसमें भराव करिए किसी चीज़ का।
हाँ हाँ। अलग अलग तरह की चिड़िया। हम्म। हम्म। जी।
आ, Salim Ali ने ख्वाब में भी नहीं सोचा था चिड़ियों की इतनी किस्में होती हैं। जब ये वहाँ पहुँच गए बम्बई नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी में तो उनको बड़ी हैरत हुई।
हम्म।
अब अगला पेज देखिए, ये रहे, देखिए मैंने भी बताया था ना ये कैसे बातें करते थे। ये तस्वीर हमने बनवाई थी इनकी जब किताब बन रही थी, तो उसमें मैंने कहा कि जब ये है तो बाकायदा चिड़िया जो है इधर उधर भी है, कोई कंधे पे बैठी है, फिर वो चिड़िया को ऐसे देख रहे हैं।
हम्म। जी।
मैंने बताया ना वो किसी के कहने पर यकीन नहीं करते थे जब तक कि वो खुद ऑब्जर्वेशन ना कर लें, कुछ एक्सपीरियंस ना ले लें, उस चिड़िया को देख ना लें, उसके बारे में जानकारी हासिल ना कर लें, तब तक।
हम्म। हम्म।
और दिलचस्प बात है कि Salim Ali के पास किसी यूनिवर्सिटी की डिग्री नहीं थी।
अच्छा।
हाँ, उन्होंने एक बार कॉलेज में दाखिला लिया था, लेकिन रियाजी मतलब मैथमेटिक्स नहीं जानते थे, तो उन्होंने कॉलेज छोड़ दिया वहाँ से।
हम्म। जी।
तो देखिए बच्चों, तस्वीर देख रहे होंगे आप, Salim Ali जो है किस तरह से चिड़ियों से बातें कर रहे हैं। उसके बाद ये है उनके, फिर उनके एक बड़े भाई थे, क्योंकि वो बर्मा में, जिसका म्यांमार नाम है अब, वहाँ पे कान काने जो होती है ना, खनिज जो होता है जहाँ से ये निकलते हैं कोयला, और इसमें यहाँ पे काम किया करते थे वो।
हम्म। हम्म। जी।
तो ये भी बर्मा चले गए वहाँ उनकी मदद कर सकें, लेकिन जंगलों में घूमते फिरते थे, चिड़ियों को ढूंढते थे, वहाँ भी यही करते थे।
हम्म।
और आखिरकार वो दोबारा मुंबई जो है वापस आ गए। यहाँ उन्होंने ज़ूलॉजी में, उसको उर्दू में कहते हैं इल्म हैवानात, हाँ, तो ज़ूलॉजी में उन्होंने एक एक कोर्स मुकम्मल किया और मुंबई नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी में वहाँ पर नौकरी कर ली।
हम्म। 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 हम्म।
लेकिन कुछ दिनों बाद ही उन्होंने नौकरी छोड़ दी, मुलाजमत उनकी छूट गई, क्योंकि वक्त पर नहीं जा पाते होंगे, ज़्यादातर चिड़ियों में वो रहते थे ना और उनका मुताला करते रहते थे।
हाँ हाँ। जी। हाँ हाँ।
तो कहते हैं काफ़ी अरसे तक अरसे तक वो मुताला करते रहे, स्टडी करते रहे और सुनी सुनाई बातों पे जैसे मैंने कहा भरोसा नहीं करते थे। वो हमेशा यही कहते थे कि जब तक मैं तजर्बा मुशाहिदा नहीं कर लूँ उसी से ही मालूमात हासिल करते थे। तो उन्होंने एक बहुत लंबी मुद्दत तक एक बया, बया कहते हैं वीवर बर्ड को, ठीक है, वीवर बर्ड के बारे में जानकारी हासिल की और तीन चार महीनों तक घंटों सुबह से शाम तक Salim Ali चिड़िया के रहन सहन आदतों का मुशाहिदा करते रहते थे, यानी ऑब्जर्वेशन करते रहते थे।
हम्म हम्म।
फिर 1930 में उन्होंने अपनी तमाम जो जानकारी थी, जो मालूमात थी, उसको एक किताब की शक्ल में पेश किया और इस किताब से पूरी दुनिया में उनकी शोहरत फैल गई कि एक ऐसा शख्स भी है जो इतना आ, इतनी माइन्यूटली और इतना जानकार है परिंदों का, और उन्होंने इतनी अच्छी मालूमात चिड़ियों के बारे में दी, ख़ासतौर पर वीवर जो बया है हमारी बर्ड, उसके बारे में।
हम्म। जानकार है जी। हम्म। हम्म हम्म।
बचपन ही से Salim Ali जो है वो कहते हैं एक परिंदों पे किताब लिखना चाहते थे, लेकिन परिंदों के बारे में कहते हैं ना, जब कोई किताब लिखी जाती है बच्चों तो उसमें ये होता है कि भाई पहले जानकारी लें, उसको समझें, तभी तो लिखेंगे किताब, ऐसी किताब नहीं लिखी जा सकती।
हम्म। हम्म।
लेकिन किताबें मौजूद नहीं थी, जो थी मौजूद उनमें वो सब एक जैसी थी, उसमें कोई नई जानकारी नहीं थी।
हम्म हम्म।
अब ये चाहते थे कि मैं नई जानकारी उसको दूँ, तो उन्होंने फिर 1941 में एक किताब लिखी जिसका नाम था the book of Indian birds, यानी हिंदुस्तानी चिड़ियों के बारे में उन्होंने एक किताब लिखी।
हम्म। ओके।
उसके नाम से इंतहाई दिलचस्प किताब लिखी जिसमें रंगीन तस्वीरें थीं, उन तस्वीरों के ज़रिए उन्होंने परिंदों की पहचान कराई थी। जो भी परिंदा है, जैसे तोता है, मैना है, चिड़िया है, उनकी रंगों के ज़रिए पहचान कराई गई थी।
हम्म हम्म।
तो कहते हैं एक आम आदमी भी इन खूबसूरत तस्वीरों के ज़रिए आसानी से किसी चिड़िया के बारे में पहचान सकता है, यानी पहचान कर सकता था।
हम्म।
इतनी अच्छी, इतनी वाज़ेह तस्वीरें उन्होंने उसमें दी और कलर के साथ में दी, और जो कि वाकई उसका कुदरती कलर होता था वो, और उसके बारे में ज़रूरी मालूमात हासिल कर सकता है।
हम्म।
तो जैसे बताया था कि उन्होंने चिड़ियों के मालूमात के लिए बहुत से दूर दराज के मुल्कों में सफ़र किया, सिर्फ हिंदुस्तान में ही नहीं बल्कि दूर दराज के मुल्कों में गए, वहाँ उन्होंने सफ़र किया, बड़े बड़े उनको इनामात दिए गए, एज़ाज़ात दिए गए, खूब तारीफ़ हुई उनकी, क्योंकि उन्होंने तो
अच्छा।
और डिग्रियाँ भी दी गई, उनको इनामात से भी नवाजा गया। जब जब इतना वो पूरी दुनिया में उनकी खिदमात को जो है तस्लीम किया गया और और हुकूमत ने जैसे मैंने बताया उन्नीस सौ अट्ठावन में इनको पद्म भूषण और उन्नीस सौ छिहत्तर में पद्म विभूषण का एज़ाज़ उनको दिया था।
हम्म हम्म।
ये हमारी हुकूमत का दूसरा सबसे बड़ा कौमी एज़ाज़ है। उसके बाद पद्मश्री आ जाता है।
हम्म हम्म।
पहले पद्म विभूषण सबसे ऊंचा, फिर पद्म भूषण, फिर पद्मश्री, जो हमारे यहाँ मिलते रहते हैं, हम अखबार में आए दिन पढ़ते रहते हैं कि लोगों को मिला है तो बिल्कुल मिले भी हैं।
हम्म। जी। हाँ जी। और अभी रिसेंटली मिले भी हैं। हम्म।
तो उन्नीस सौ सतासी में Salim Ali का जो है इंतकाल हुआ, पूरे नब्बे बरस समझ लीजिए। अट्ठारह सौ छियानवे में ये पैदा हुए थे बारह नवंबर को, और नवंबर अभी हमारा चल रहा है, तो मैंने इस सबक को और इसलिए इस आ, में पढ़ाने का फ़ैसला किया कि बच्चों को ये भी मालूम नवंबर में Salim Ali पैदा हुए थे अठारह सौ छियानवे में, और फिर जून बीस जून उन्नीस सौ सतासी में उनका इंतकाल हुआ।
हम्म हम्म।
तो ये थी इनकी मालूमात।
हम्म हम्म।
और इस सबक में कुछ जो लफ्ज़ आए हैं उनके माने भी हैं।
हम्म।
तो बच्चों देखिएगा, नामवर इसमें एक जो है लफ्ज़ आया था जिसके माने मशहूर के, मारूफ के।
हम्म।
ऐसे ही तयूर, तैर तायर की जमा परिंदे, तयूर और उन जो होते हैं ना परिंदे जो होते हैं उनको तयूर भी कहा जाता है, उनकी जमा जो है ना तयूर, परिंदे, इस तरह से कहा जाता है।
अच्छा।
ऐसे ही रियाजी जो है वो हिसाब को कहा जाता है, जो मैंने बताया था मैथमेटिक्स हिसाब को बोलते हैं। काने, कान की जमा खाने, खाने जो होती है ना वो हमारे यहाँ काने कहा जाता है, कान वो नहीं, ये वाले कान।
हम्म। अच्छा। हम्म।
<laughs> तो जहाँ से मादनियात जैसे लोहा, कोयला और तांबा वगैरह निकाले जाती हैं, ये वो खाने हैं।
हम्म। हम्म।
तो हमने खाने भी लिखा है इसके अंदर, क्योंकि वो काने गई वो ना पढ़ लें बच्चे। इसी तरह से एजाज़ हैं, एजाज़ का मतलब है रुतबा, इज़्ज़त, तो भाई उनको एजाज़ दिया गया, उनको इज़्ज़त दी गई। मनसब भी ओहदा है, किसी मनसब पे वो फाइज़ हुए, रुतबा मिला उनको।
हम्म।
इसी तरह से अब ये नीचे देखिए बच्चों कुछ सवाल आ जाते हैं, आप लोगों ने इनके बारे में देखिए बहुत मुख्तसरन हमने Salim Ali के बारे में आपको बताया, लेकिन अगर आपको और भी Salim Ali के बारे में जानकारी अगर लेनी है तो आपको नेट पर बहुत मुकम्मल जानकारी इनके बारे में मिल जाएगी, क्योंकि ये तो एक सबक हमको चाहिए था ना, क्योंकि कुछ शख्सियतों को हमें रखना होता है जिन्होंने कारहाए नुमाया अंजाम दिए होते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो फिर Salim Ali पर ये सबक हम लोगों ने ही डेवलप किया था, और उसमें जो जो क्योंकि सेवन्थ क्लास है तो उस उम्र के हिसाब से जितनी चीज़ें आनी चाहिए, जितनी जानकारी दी जानी चाहिए वो, और जैसे जैसे आप बच्चे उसको पढ़ेंगे, किसी बच्चों को होगी दिलचस्पी तो वो Salim Ali के बारे में नेट पर बहुत सारा इनकी किताबें भी हैं और दूसरी चीज़ें भी हैं, तो उन सबको देख सकते हैं उस पर।
हम्म। यानी कि उनके बारे में काफ़ी ज़्यादा मालूमात वो ले सकते हैं बच्चे।
अजीब मैंने बहुत ज़्यादा, क्योंकि ओरिएंटोलॉजिस्ट हैं और पूरी दुनिया में माने जाते हैं, जब पूरी दुनिया में उनकी शोहरत है, हर आदमी Salim Ali को तो कौन नहीं जानता, पूरी दुनिया जानती है, हिंदुस्तानी नहीं।
हम्म। हम्म।
इसी तरह से इसमें कुछ सवाल थे कि असली नाम क्या था, वो बता दिया था, मोइजुद्दीन अब्दुल अली ख़ान का नाम था।
हम्म
और ऐसे ही Salim Ali को ऑर्निथोलॉजिस्ट क्यों कहा जाता है? क्योंकि परिंदों के बारे में जो भी इल्म होता है वो ऑर्निथो ऑर्निथोलॉजी कहलाता है, तो उसी से उनको ऑर्निथोलॉजिस्ट जो है वो कहा गया।
जी।
तो ये इंग्लिश लफ्ज़ भी हमने लिखा था कि परिंद माहिर तयूर लिखेंगे तो शायद नहीं समझ में आया, फिर और दूसरे लोग भी पढ़ते हैं किताबों को, तो ऑर्निथोलॉजिस्ट पूरा इसको लिखा गया था।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
ऐसे ही इसमें Salim Ali के शिकारी चचा का नाम क्या था? तो उनके जो चचा थे उनका नाम अमीरुद्दीन तैयब जी था।
हम्म।
ऐसे ही Salim Ali ने नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी में जाकर कौन सा काम सीखा? यानी जो मुर्दा जिस्म होते थे चिड़ियों के, उसमें भराव का, स्टफिंग का काम जो है उन्होंने वहाँ पर सीखा और उनकी और दिलचस्पी वहाँ बढ़ गई इस तरह से।
हम्म।
ऐसे ही Salim Ali ने पूरी दुनिया में क्यों मशहूर हुए? इस वजह से मशहूर हुए कि उन्होंने किताब लिखी थी परिंदों के बारे में और जिसमें सारे परिंदों की पूरी मालूमात जो है उसमें दी थी।
हम्म हम्म। हम्म।
वीवर जो बया है, बया पर ख़ास तौर पर उन्होंने उस पर दी थी।
बया पक्षी के बारे में जी। हम्म हम्म।
1941 में कौन सी किताब शाये उसमें क्या बयान किया था? 1941 में किताब जो थी उनकी द परिंदों के बारे में थी।
The book of Indian birds.
हाँ, the book of Indian birds के नाम से शाये हुई थी और उस पर उनको पद्म विभूषण जो है दिया गया था।
हम्म।
उन्नीस सौ अट्ठावन में पद्म भूषण दिया गया था उनको।
हम्म।
तो ये याद रखिए। अच्छा, पूरी दुनिया में ये Salim Ali को कौन से कौमी एज़ाज़ मिले जो मैंने बताई दिया आपको, दोनों मिले, पद्म भूषण भी मिला, पद्म विभूषण भी मिला।
हम्म हम्म। जी। भूषण भी मिला।
अब इसमें कुछ ये खाली जगह है हमारी।
हम्म।
परिंदों की दुनिया भी कितनी क्या रंगारंग दुनिया है, ठीक है ना।
जी। हाँ।
मुल्क के नामवर माहिर, माहिर तयूर जिसको उर्दू में एंथोलॉजिस्ट को कहा जाता है, Salim Ali थे।
हम्म। हाँ जी।
Salim Ali मुंबई में पैदा हुए और 12 नवंबर अट्ठारह सौ छियानवे में, ठीक है।
हम्म।
वो 10 बरस के थे तो एक बार किसी शिकारी ने एक किसका शिकार किया था? चिड़िया का।
हाँ।
तो वो शिकारी का शिकार किया। Salim Ali ने नेचुरल हिस्ट्री सोसाइटी मुंबई के आज़ादी सेक्रेटरी जो थे डब्ल्यू ब्लेयर नाम था उनका, उनसे मुलाकात की।
हम्म।
ये है। Salim Ali मुर्दा चिड़ियों की खाल में क्या भरना सीख लिया था? भराव करना सीख लिया था, स्टफिंग सीख ली थी उन्होंने। Salim Ali के पास किसी यूनिवर्सिटी की क्या नहीं थी, डिग्री नहीं थी उनके बाद।
डिग्री नहीं थी। हम्म।
Salim Ali ने आ, कौन सा कोर्स, जूलॉजी में एक कोर्स मुकम्मल किया था और फिर नौकरी भी की थी, आ, लेकिन बाद में फिर वो छूट गई उनकी नौकरी।
हम्म। छोड़ दिया।
उन्होंने खासी लंबी मुद्दत तक किसके बारे में, बया के बारे में जानकारी हासिल की, वीवर के बारे में।
जानकारी।
Salim Ali को उन्नीस सौ छिहत्तर में भी एजाज़ एजाज़ दिया गया। अब नीचे कुछ ये लफ्ज़ हैं, इस किताब में से ही मैंने ये लफ्ज़ निकाले हैं जिसमें हम आ, कुछ हमारे मुतज़ाद अल्फाज हैं, मुतज़ाद कहते हैं उल्टे अल्फाज को, तो आप भी थोड़ा सा बताइएगा, बहुत ही आसान आसान है, हमने इसी किताब में से, इसी सबक में से निकाले हैं।
हाँ। हम्म हम्म। हाँ हाँ। जी। हम्म।
जैसे सुबह है तो उसका शाम हो जाएगा, शाम होगा, दिन का होता है रात।
तो उसका शाम या रात हो जाएगी। हम्म। जी। ओके।
<laughs> ऐसी बड़ा, हाँ अच्छा, खूबसूरत, मौत,
<laughs> हाँ। छोटा। बदसूरत।
जीवन, ज़िंदगी।
ज़िंदगी। हाँ, उर्दू में आपने वैसे सही बताया, जीवन भी कहते हैं।
हम्म।
ऐसी सच्चा, सच्चे का उल्टा झूठा, ऐसी दोस्त का दुश्मन।
झूठा। हम्म। दुश्मन।
तो ये बच्चों आपको ये हमने आ, कुछ मुतज़ाद अल्फाज बताए हैं।
हम्म।
आप और भी जो हैं पाँच या चार जो भी आपको इस किताब में और मिले, मैंने तो ख़ास ख़ास निकाल के आपको बता दिए हैं, तो उनको आप लिखिएगा आप लोग।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। यानी ये हमारे जो तलबा हैं जो अभी हमें देख रहे हैं उनके लिए भी एक मश्क हो गई घर के लिए कि वो ऐसे शब्दों का, लफ्ज़ों को, अल्फाज को चुने जो जिनके ऑपोजिट वर्ड्स भी वहाँ पर हैं।
मश्क, हाँ। अच्छा, ऐसे ही कुछ हमारे वाहिद जमा सिंगुलर प्लूरल होते हैं।
हम्म।
अब जैसे इसमें लफ्ज़ आया है किताब, तो किताब की जमा किताबें।
हम्म। किताबें, परिंदे, हाँ।
ऐसे ही परिंदा परिंदों, चिड़िया चिड़ियों, तस्वीर गुड, खिदमत, खिदमत का खिदमात हो जाएगा।
चिड़ियों, तस्वीरों।
अब लिखा है ना इसमें कि उनको इस खिदमात के बदले में एवज़ में जो है वो मिला।
जी। हम्म। हम्म।
दरख्त की जमा दरख्तों, और ख्वाब की जमा ख्वाब, ख्वाब।
दरख्तों। हम्म। ख्वाबों।
वेरी गुड, बहुत अच्छा, ज़्यादातर आपने सही बताया और सही बताया।
जी। जी।
तो बच्चों मैं अब इसमें जो है आ, बच्चों एक काम और है, एक तो ये लफ्ज़ हमने बता दिया आपको, एक काम और है कि आप परिंदों के तस्वीरें जो हैं उनको इकट्ठा कीजिए और किसी स्क्रैप बुक पर उसको लगाइए, और जो सबसे अच्छा परिंदा आपको, जो आपका पसंदीदा परिंदा हो, उस पर एक सफ़ा लिखिए, उसके बारे में लिखिए, उसकी तस्वीर लगाइए और उसके बारे में लिखिए कि वो आपको क्यों अच्छा लगता है, उसकी आवाज़ अच्छी लगती है।
यानी मुझे काफ़ी अच्छे नंबर मिल गए। हम्म। हम्म। हम्म।
जैसे कोयल है, दिखने में काली है लेकिन आवाज़ बहुत अच्छी है।
हम्म। बहुत सुंदर।
ऐसे ही चिड़िया है तो चिड़िया भी बहुत सारी चिड़ियाँ हैं। इसी तरह तोता है, मैना है, तो इनकी इन चीज़ों के बारे में भी आपको जो है थोड़ा बहुत बच्चों उसमें आप लिखिएगा, तस्वीरें भी इकट्ठी कीजिए, स्क्रैप बुक पर लगाइए। तो इस तरह से ये एक आपका प्रोजेक्ट वर्क हो गया।
हम्म।
तो इस कई कई बच्चे मिलके भी कर सकते हैं और दो बच्चे भी मिलके कर सकते हैं। तो इस तरह से आप ये करेंगे तो बहुत वो हो जाएगा। और आजकल तो आप लॉकडाउन में सत्ताईस तक तो इस काम को खूब अच्छी तरह से करिए।
हम्म। जी।
ऐसे ही आ, कहते हैं कि Salim Ali के बारे में कुछ और चीज़ें हैं जो कि मैं इसमें हमने गौर करने वाली बात में अपने किया है।
हम्म।
ये रही जो ये सबक है बच्चों, तो इसमें Salim Ali की जो मोहब्बत है परिंदों से, उसके बारे में बयान किया गया है। और कहा जाता है कि परिंदों से गैर मामूली बहुत ज़्यादा मोहब्बत करते थे और उनकी ज़बान भी समझते थे, ऐसा कहा जाता है।
हम्म।
ठीक है, हाँ, कंफर्म नहीं कहा जाता है कि ऐसा करते थे, उनसे बातें करते थे।
हम्म। हम्म।
उन्होंने अपना जो मुशाहिदा था, उनका जो तजर्बा था, उसकी बुनियाद पर परिंदों के बारे में बहुत सी मालूमात जमा की और फिर किताबें भी लिख दी। दो किताबें लिखी उन्होंने, एक बया पर और एक जो है वो परिंदों पर।
जी। हाँ, परिंदों पर।
हमारे ज़माने में वो परिंदों के सबसे बड़े दोस्त थे और उनके जाने से क्या हुआ, परिंदों का एक दोस्त जो है वो उन्होंने अपने एक दोस्त को खो दिया और नब्बे बरस की उम्र में इनका इंतकाल हुआ।
हम्म। हाँ, खो दिया।
तो इस तरह से देखिए, इस तरह की और भी शख्सियतें हैं और उनके बारे में आप जिन्होंने कुछ ऐसे कारहाए नुमायाँ अंजाम दिए हैं तो आप उनको जो है उनके बारे में लिखिए और उनके बारे में पढ़िए। अपने दोस्तों को भी व्हाट्सएप पर जो है बताइए कि मैंने आज ये पढ़ा, आज इस चिड़िया के बारे में पढ़ा, उस चिड़िया के बारे में उनको जानकारी दीजिए। फिर उन लोगों से भी कहिए कि आप, आपने किसी चिड़िया के बारे में पढ़ा है तो उसकी तस्वीर आपको शेयर करें। तो इस तरह शेयरिंग से क्या है, बहुत लोग बच्चे जो है ना एक दूसरे से सीखते भी हैं और एक बातचीत भी रहती है।
हम्म।
ऑडियो भी बना सकते हैं आप किसी चिड़िया की आवाज़ को ऑडियो में भरकर और वो अपने दोस्तों को भेज सकते हैं और कहते हैं आप इसको पहचानिए कौन सी चिड़िया है ये। अगर नहीं पहचान पाते हो तो फिर बाद में बताइए कि फ़लाँ चिड़िया की आवाज़ है और कितनी खूबसूरत आवाज़ है।
हम्म।
तो इस तरह से कई चिड़ियों को भी जब आसमान में उड़ते हुए देखते हैं तो मोबाइल से आप उसका फ़ोटो भी ले सकते हैं और फ़ोटो लिखकर वो भी शेयर कर सकते हैं।
हम्म।
तो इसमें जो सबक था हमारा, आज हमने Salim Ali के बारे में जाना और ये जाना कि किस तरह से वो पूरी दुनिया में माहिर तयूर और ऑर्निथोलॉजिस्ट के नाम से मशहूर हुए। तो देखा बच्चों आपने कि इस तरह के जो कोई भी आपकी अगर कोई शौक़ होता है तो शौक़ को ही वो लेके चले और आखिर तक इसी में जो है अपनी पूरी ज़िंदगी उन्होंने वक्फ़ कर दी और परिंदों के बारे में इतनी अच्छी मालूमात और इतनी अच्छी किताबें इस दुनिया को दी।
हम्म।
और आप लोग भी अपने कोई भी आपका, आपको कोई भी का, कोई भी आपका हुनर हो, कोई भी आपको आता हो, कुछ बच्चे की पेंटिंग बहुत अच्छी होती है तो अगर आप चाहें तो चिड़ियों की तस्वीरें भी बना सकते हैं। बहुत से बच्चे बनाते भी हैं, कुछ सीन भी बना सकते हैं। अगर आपने कोई सीन देखा है आसमान में परिंदे उड़ते हुए देखे हैं तो उनको भी बना सकते हैं। वो सभी को तो नहीं कहूँगी क्योंकि सबकी ड्राइंग इतनी अच्छी नहीं होती है, लेकिन कुछ बच्चों, बच्चों की ड्राइंग बहुत अच्छी होती है तो वो चाहे तो इस तरह की तस्वीरें बना सकते हैं।
हम्म।
ऐसे ही आप जो है ये भी कर सकते हैं कि किसी चिड़िया को, ख़ास चिड़िया को जो कहीं की हो, जैसे अभी मैंने इसी क्लास की एक कहानी थी जो कि आसमानी दोस्त के नाम से थी, शावेलर चिड़िया के बारे में हमने बताया था कि वो बच्ची जो थी वो व्हील चेयर पे थी और माजूर थी, फिज़िकली चैलेंज थी, चल फिर नहीं सकती थी।
हम्म।
तो कैसे एक चिड़िया जो है उसके पास आती है, तो फिर वो चिड़िया भी ऐसी होती है बत्तख की तरह की, तो उसको शावेलर चिड़िया कहते हैं। तो वो शावेलर चिड़िया जो है वो दूसरे मुल्क से आती थी, ठंडे मुल्क से।
हम्म।
तो ये जो परिंदे हैं एक जगह से दूसरी जगह जाते आते रहते हैं। ठंड के मौसम में कुछ ठंड के मौसम में उधर चले जाते हैं, कुछ गर्मी के मौसम में इधर आ जाते हैं। और फिर आपने ये भी देखा होगा परिंदों के बारे में, अभी आप लोगों ने, क्योंकि मैं ये तो नहीं कह सकती कि शहर में आप इतना जो है पेड़ पर आपने देखे हों, लेकिन आपने आसमान पे तो देखा होगा, किसी का फ्लैट है तो अपने बालकनी में बैठ के भी उन्होंने पार्क वार्क तो होते ही हैं, उसमें देखा होगा।
हम्म।
पार्क में भी आप गए होंगे, क्योंकि अब तो लॉकडाउन स्कूल का तो है लेकिन पार्कों वगैरह में जा सकते हैं तो वहाँ पे देखिए चिड़िया किस तरह से घोंसला बनाती हैं और घोंसला बना के अपने बच्चों को उसमें रखती हैं और चिड़िया दाना लाती है और किस तरह से अपने बच्चों को जो है वो खिलाती है।
हम्म। खिलाती है।
तो चिड़ियों के बारे में इस तरह की जानकारी अगर आपको है तो उस जानकारी को भी लिखिए और ये भी बताइए कि आपने अगर कोई चिड़िया देखी, आपको कोई एक्सपीरियंस हो, कोई तजर्बा हो, तो उस तजर्बे के बारे में भी आप हमें बता सकते हैं।
हम्म।
अब इसमें कुछ लफ्ज़ थे, उन लफ्ज़ों के मानी जो है ना वो आप लिख कर और उसको जुमलों में इस्तेमाल कीजिए। जैसे इसमें एक लफ्ज़ था परिंदों, तो परिंदों के बारे में आप लिख सकते हैं कि भाई परिंदे वो Salim Ali ने परिंदों पर बहुत सी किताबें लिखी।
हम्म।
ऐसे एक लफ्ज़ है ज़िंदगी, तो ज़िंदगी में लिख दीजिए हमें ज़िंदगी में बड़े बड़े और नेक अच्छे काम करने चाहिए, जैसे कि करते हैं लोग, तो हमें भी बड़ा आदमी बनने के लिए अपनी ज़िंदगी में ऐसी मालूमात हैं।
हम्म।
तो मालूमात जो है किस तरह से हासिल की जाती हैं, तो आप लिखिए कि मैंने जो है चिड़ियों के बारे में या फूलों के बारे में बहुत सी मालूमात हासिल की। हमेशा ये याद रखिए मीनिंग के आप जो है जुमले नहीं बनाएंगे बल्कि लफ्ज़ को जुमलों में इस्तेमाल करेंगे इस तरह से। ऐसे ही फ़ज़ा है, माहौल को बोलते हैं, तो फ़ज़ा जो है वो अच्छी फ़ज़ा है, या आज फ़ज़ा में पॉल्यूशन बहुत है, जो आजकल आप देख रहे हैं कि पॉल्यूशन का कितना, इसी वजह से आपकी छुट्टी भी हुई है, वो लॉकडाउन भी हुआ है, और क्योंकि आलूदगी, पॉल्यूशन को उर्दू में कहा जाता है आलूदगी, आलूदगी बहुत है, तो हर तरह की है, ख़ासतौर पर ये इन्वायरमेंटल जो ये गाड़ियों का धुआं है और इस तरह की चीज़ें, तो इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, तो उसको ख़त्म करने के लिए हमें पेड़ पौधे भी लगाने चाहिए।
हम्म। बहुत है। हम्म।
पेड़ पौधे जो है अपने घर में कुछ ऐसे पौधे लगाइए जो कि ऑक्सीजन आपको अच्छी दे सकें, और इस तरह के पौधे जो हैं वो मिल भी रहे हैं।
हम्म। जी। हम्म।
ऐसे ही एज़ाज़ है, एज़ाज़ कहते हैं किसी को कोई नाम देना, तो आप ये कहिए कि किस तरह से Salim Ali को कई एज़ाज़ात जो हैं वो दिए गए, या किसी को किसी और का भी नाम लिखकर इस तरह का जुमला जो है किताब में से भी बना सकते हैं और अलग से भी बना सकते हैं। और Salim Ali के बारे में बच्चों आप एक, आपने जो समझा और जो पढ़ा तो उनके बारे में भी एक पैराग्राफ लिखिए कि Salim Ali जो है उन्होंने क्या-क्या काम किए और किस तरह से किए, तो आपकी जो समझ बनती है, आप क्या समझते हैं ये Salim Ali ने जो खिदमत अंजाम दी तो उसके लिए तो थोड़ा सा एक छोटा सा मजमून Salim Ali पर आप लिख सकते हैं पैराग्राफ की शक्ल में कि मुझे Salim Ali का ये सबक बहुत पसंद आया, क्यों पसंद आया, उन्होंने क्या ऐसे काम किए, तो सबक क्यों पसंद आया उसकी वजह भी लिखनी पड़ेगी।
हम्म। जी। हम्म हम्म। बिल्कुल।
और जो परिंदे हैं काम वो भी दे दिया मैंने आप इनको बच्चों को, आपको परिंदों के लिए भी कहा मैंने, एक परिंदे की तस्वीर अगर किसी की ड्राइंग अच्छी है तस्वीर बना सकता है, अगर किसी का किसी के पास आ, कोई वीडियो बना सकता है तो वीडियो बना के भी इसको भी शेयर कर सकते हैं।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो इस तरह से अगर ये सब आप करेंगे तो मैं समझती हूँ क्योंकि देखिए कोई भी सबक पढ़ाने का मकसद सिर्फ ये नहीं है कि हमने मालूमात हासिल करा दी, बल्कि ज़बान भी इसके अंदर शामिल होती है, क्योंकि ज़बान ही मेन ज़रिया है, एक ख़ास ज़रिया जो है।
जी। हम्म। बिल्कुल।
आप शायद साइंस पढ़ें मैथ्स पढ़ें, कुछ भी पढ़ें, लेकिन ज़बान अगर आपने सही और अच्छी इस्तेमाल की है तो बच्चों की समझ में भी आती है।
हम्म।
तो ज़बान एक बहुत अहम है और आपने ये देखा इस सबक के अंदर भी ज़बान ऐसी इस्तेमाल की गई है जो सातवीं जमात के बच्चों जो हैं उसको समझ सकें।
जी।
बहुत ज़्यादा मुश्किल अल्फाज का इस्तेमाल नहीं किया गया है और इसके बारे में थोड़ा सा आप लिख सकें, ना सिर्फ Salim Ali बल्कि कोई भी आपको शख्सियत पसंद हो उसके बारे में एक पैराग्राफ आप लिख सकते हैं, तो उसको लिखिए।
हम्म। हम्म। जी।
परिंदों के बारे में लिखिए और परिंदों में कौन सा परिंदा आपको पसंद आया उसके बारे में लिखिए। कुछ मैंने आपको वाही जमा मुतअद्दिद अल्फाज अभी बताए थे आपको।
हम्म।
तो कुल मिलाकर हमने इस सबक में मालूमात भी हासिल की, ज़बान का काम भी किया और ये भी जाना कि Salim Ali जो हैं उन्हें हिंदुस्तान की या परिंदों के लिए क्या खिदमत की।
जी।
तो आप लोग भी सब करिएगा उसको। ये बहुत सारा काम मैंने आपको दे दिया, तो आप करिए अपने घर वालों, आपके जो पेरेंट्स हैं, आपके जो वालिदैन हैं, जो बहन भाई हैं बड़े, उनको दिखाइए, उनको पढ़ के सुनाइए।
जी। हम्म।
तो इस तरह से पढ़ने की भी आपकी प्रैक्टिस हो जाएगी और आपकी लिखने की भी प्रैक्टिस हो जाएगी।
हम्म। जी, और आपकी ज़बान भी साफ़ होगी। डियर व्यूअर्स, जैसा मैम ने आपको ढेर सारी अ, कई सारी मश्क दी हैं, वो आप अपने घर में ज़रूर करें ताकि आपका आपकी जो नॉलेज है वो इन्हांस हो। और हम सातवीं जमात के तलबा के लिए मौजू लेकर आए Salim Ali, इस शख्सियत पर हमने बात की और हम आशा करते हैं कि उम्मीद है हमें कि ये सेशन आपको बहुत पसंद आया होगा। और मैम अभी हमें वक्त इजाज़त नहीं दे रहा कि इस सेशन को हम आगे बढ़ाएं, लेकिन हम आपको बहुत बहुत शुक्रिया अदा करते हैं आपका कि आप हमारे स्टूडियो आए और आपने हमारे बच्चों को इतनी अच्छी तरीके से और इतनी बेहतरीन जानकारी दी। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। <laughs>
जी, तो बच्चों आप बने रहिए PMeVIDYA चैनल्स के साथ। अभी समय एक छोटे से ब्रेक का, ब्रेक पे जा रहे हैं हम। ब्रेक के बाद एक और लाइव फोन इन प्रोग्राम के साथ हम हाजिर होंगे। अभी मुझे रेणु भट्ट को दीजिए इजाज़त। नमस्कार।